नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छियालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये गवर्नमेंट जॉब में है, अच्छे पद पर है, आगे के विषय में जानना चाहते हैं आगे की जिंदगी कैसी है, प्रॉपर्टी बनाने के कितने योग हैं, हथेली पर क्या फिश है या फिर स्क्वायर है, ट्रायंगल है, क्या क्या है और इसके क्या क्या फल होते हैं, सारे के विषय में इनको जानना है और आगे की ज़िंदगी के विषय में महत्वपूर्ण रूप से जानना है और ज़िंदगी ये किस तरीके से बिताएंगे, कितने धनी बन पाएंगे और पॉलिटिक्स के क्या योग है। चूँकि इनको पॉलिटिक्स में काफ़ी इंटरेस्ट है तो पॉलिटिशियन बनने की क्या अवस्थाएं हथेली पर अवस्थित है, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, निश्चिंत रहिए आप, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम गहराई के साथ चलेंगे, चीज़ों को बड़ी क्लैरिटी और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का और बताने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत एक्सपेक्ट से महत्वपूर्ण है क्योंकि इनके हाथ पर बहुत ही अच्छी अच्छी पॉजिटिविटी है। ऐसी पॉजिटिविटी आपको ज़िंदगी पर सफल जरूर बनाती है। ऐसी पॉजिटिविटी रहे तो आप ज़िंदगी पर सफल जरूर बनते हैं। ये खुद भी सफल व्यक्ति हैं, छियालीस साल की इनकी आयु है और गवर्नमेंट जॉब में भी हैं। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो अगर आपकी आयु 25 है, 20 है, 30 है, कितनी भी आपकी आयु है, अगर आपके हाथ पर भी ऐसी अवस्था होगी तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी पर तरक्की मिलेगी। तो ये वीडियो एक मोटिवेशन के तौर पर भी आप लो और अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए, क्योंकि बहुत माइन्यूटली और बहुत क्लैरिटी के साथ मैं चीज़ों को बताने का और समझाने का भी प्रयास करूंगा। तो चलिए एक एक करके इनके पॉजिटिव चीज़ को देखते हैं और देखते हैं क्या चमत्कारी अवस्था इनके हाथ पर है। जी हाँ, आपके सूर्य पर्वत पर ट्रायंगल है, अच्छी भाग्य रेखा है, भाग्य रेखा पर स्क्वायर है और अच्छी शानदार मंगल रेखा है। मतलब इनके हाथ पर ना गजब की मंगल रेखा, ऐसी मंगल रेखा ना मात्र पांच परसेंट लोगों के हाथ पर दिखता है और जिनके भी हाथ पर रहता है ना, जातक के जिंदगी पर तो गजब का फायदा होता है। आइए देखते हैं। सबसे पहला चीज तो देखा मुझे सूर्य पर्वत पर प्रॉपर त्रिभुज, एक जबरदस्त त्रिभुज जिसके फल को आगे बताया जाएगा, ये बहुत अच्छा माना जाता है। बस थोड़ा पेशेंस रखिएगा। इसके लिए कंसेप्ट है कि जातक अपनी जिंदगी पर सफल होते हैं और प्रॉपर्टीज वगैरह बनाते हैं। तो बढ़िया त्रिभुज है, आगे सूर्य रेखा भी इनकी बढ़ रही है, ऐसा करके देख लो। और यहां से भी देखो बढ़िया एक सूर्य रेखा है जो कि बहुत खतरनाक है और आगे भी सूर्य रेखा ऐसे करके बढ़ रही है। यहां पर से देखो ये सारी पॉजिटिविटी है। अब देखो आपके हाथ पर अच्छी सूर्य रेखा होगी, अच्छी बुध रेखा होगी, अच्छी जीवन रेखा होगी, अच्छी भाग्य रेखा होगी, तो आप भी जिंदगी पर सफल होंगे। तो इनकी सूर्य रेखा बड़ी गजब है, धीरे धीरे करके लाइफ में आगे बढ़े हैं। और यहाँ पर से देखो तो एक बढ़िया स्क्वायर दिख रहा है मुझे, एक ज़बरदस्त स्क्वायर जो कि मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाता है। यहाँ से एक ट्रायंगल है जो कि ये छत्तीसवें वर्ष से ही सक्रिय था। आगे देखो सूर्य रेखा बड़ी खतरनाक सी बड़ी है, एकदम शानदार रूप से आगे इधर भी गई है। देखो ये सूर्य रेखा नहीं, ये भाग्य रेखा, ये बहुत बढ़िया भाग्य रेखा है। यहाँ से भी भाग्य रेखा ऐसे करके मुड़ी है जो कि जबरदस्त है। यहाँ से भी एक भाग्य रेखा के ब्रांच है, आगे भी भाग्य रेखा चढ़ रहे हैं जो कि बहुत जबरदस्त अवस्था में दिख रही है मुझे। उसके बाद अगर मैं दिखाऊं और पॉजिटिविटी तो एक बहुत शानदार दिख रही है भाग्य रेखा। फिर से देखिएगा ये वाली भाग्य रेखा जो है ना, यहाँ पर से फिर से देखना, यहाँ पर एकदम शानदार है। तो शानदार रूप से दिखने वाली भाग्य रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है, जहाँ पर से जातक को भाग्य का पूरा पूरा फल आता है। उसके बाद अगर मैं पॉजिटिविटी दिखाऊं तो यहाँ पर से देखें तो एक बढ़िया बुद्ध रेखा, एक कमाल की बुद्ध रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है। और पॉजिटिविटी अगर मैं दिखा दूं तो जीवन रेखा पर प्रगति का योग बने हैं, जो लाइफ में तरक्की और प्रगति और प्रोग्रेस को इंडिकेट करते हैं, जो कि आपके हथेली मुझे बता रही है। तो दो दो प्रगति का योग और ज़बरदस्त ज़बरदस्त आपकी लाइफ लाइन जो कि बड़ी कमाल है, बेहद कमाल है। और बहुत बढ़िया आपकी मंगल रेखा जो कि ज़बरदस्त दिख रही है मुझे। मतलब ये मंगल रेखा देख के ना दिल एकदम प्रफुल्लित हो गया। ऐसी मंगल रेखा ना मात्र पाँच परसेंट लोगों के हाथ पर दिखती है, जो कि इनके हाथ पर दिख रही है और बेशक बहुत कमाल अवस्था में दिख रही है। मतलब ये इतनी बड़ी मंगल रेखा ना बहुत कम हथेली पर दिखती है, तो इसको हम मंगल रेखा कहते हैं। और ये शानदार जानदार योग के रूप से देखा जाता है और समझा जाता है, जहां पर से ये दोहरी जीवन रेखा का कार्य करती है। जैसे इनके हाथ पर एक जो जीवन रेखा है ना, ये भी बड़ी कमाल है, लेकिन ये मंगल रेखा बेमिसाल है, अद्भुत है, जहां पर से जातक की जिंदगी पर सफलता तरक्की तो होनी ही है, ना की तो बात ही नहीं है, ना की तो बिल्कुल भी बात नहीं है। उसके बाद अगर मैं आपके हथेली को और दिखाऊं तो यहां पर से देखो और पॉजिटिविटी देखो, मस्तिष्क रेखा आपकी बड़ी है, हालांकि थोड़ी सी साइड इफेक्ट होती है इस केस में, लेकिन मस्तिष्क रेखा आपकी बढ़िया, ये कोई गड़बड़ नहीं है। उसके बाद अगर मैं दिखाऊं तो हृदय रेखा ठीक है, थोड़ी सी गड़बड़ी थी, मैं बताऊंगा आगे। तो ये इनकी पॉजिटिविटी थी, जहां पर से अगर आपके हाथ पर अच्छी प्रगति के योग होंगे, अच्छी भाग्य रेखा होगी, अच्छी सूर्य रेखा होगी, तो आप भी जिंदगी पर तरक्की करोगे, प्रगति करोगे, नो डाउट। और इसके एवज और भी पॉजिटिविटी आपके हाथ पर होना चाहिए, जैसे कि इनके बृहस्पति पर एकदम क्रॉस, बृहस्पति पर क्रॉस। आज इसके फल को मैं बताता हूं। जिस भी व्यक्ति के जुपिटर पर cross sign हो, समझिएगा ये जब से बना है आपकी हथेली पर, तब से आपकी जिंदगी में विशेषकर सुधार को इंडिकेट करता है। अच्छे पद पर आप आसीन रहते हैं। बहुत कम लोगों के हाथ पर एग्जैक्टली क्रॉस दिखता है, तो इनके हाथ पर एग्जैक्टली क्रॉस है। उसके बाद अगर मैं दिखाऊं तो यहां पर से देखिए तो कुछ आपके लाइंस, जो कि खड़ी लाइंस है आपके बुध पर, ये इंडिकेट कर रही है जातक तेज तर्राक होते हैं। तो ये इनके लाइंस में पॉजिटिविटी थी। अभी सारे लाइंस को बहुत एलोब्रेशन के साथ मैं ले चलूंगा, दिखाऊंगा, बताऊंगा और आपको बताने का भी प्रयास करूंगा। अभी लाइंस के बाद इनकी और पॉजिटिविटी अगर मैं देख लूं तो प्लैनेट शुक्र बहुत बहुत बढ़िया है, जहां पर से जातक की जिंदगी पर बहुत ऐशो आराम रहता है, बढ़िया जिंदगी बिताते हैं। पत्नी पक्ष से भी धन लाभ होता है, मंगल भी बढ़िया है, दोनों मंगल बहुत अद्भुत है। और आपका चंद्रमा चंद्रमा भी बहुत कमाल है आपके हथेली पर। सन मरकरी भी आपकी अच्छी है, मतलब प्लैनेट्स, प्लैनेट्स गद्देदार भी हैं, विजिबिलिटी के साथ लाइंस हैं, प्लैनेट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे कंडीशंस में हैं, जो जातक के ज़िंदगी पर डेफिनेट रूप से तरक्की और, और सुविधाओं को इंडिकेट कर रही है, जातक के कंफर्ट को इंडिकेट कर रही है, जातक के आगे बढ़ने को इंडिकेट कर रही है। तो इस केस में आगे ना बढ़ने की तो बात ही नहीं है, इस केस में सफलता ना पाने की तो बात ही नहीं है, इस केस में डेफिनेट रूप से ज़िंदगी पर सफलता होती है, ना की तो बिल्कुल भी बात नहीं है। तो ये बेहद चमत्कारी पॉजिटिविटी आपके हाथ पर अवस्थित है, जो कि आपको ज़िंदगी पर सफल बनाती ही है और ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर सफल बनते ही हैं। अगर आपके हाथ पर भी कुछ ऐसी पॉजिटिविटी है तो ज़िंदगी पर सफल बनते आपको कोई भी नहीं रोक सकता। ज़िंदगी पर सफलता पाने के योग को ही ये बताती है। तो ये हाथ देख लो, बाकी इससे ज़्यादा पॉजिटिविटी होगी तो और सफल बनोगे। तो वो डिपेंड करता है कि आपके हाथ पर कितनी ज़्यादा पॉजिटिविटी है, वो डिपेंड करता है। अभी चलिए हम आगे चलते हैं हम नेगेटिव चीज़ पर। देखो, आप सभी जानते हैं अगर आपके हाथ पर पॉजिटिविटी रहती है तो आपके हाथ पर नेगेटिविटी भी रहती है। तो नेगेटिव चीज़ को समझ लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है बहुत केसेस में। तो अगर मैं नेगेटिविटी आपके हाथ पर दिखाऊं तो माइंड रेखा जो है ना आपकी बड़ी है, तो इतनी बड़ी माइंड रेखा ना थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस के अवस्थाओं को बताती है। तो आप कोई भी डिसीजन, कोई भी निर्णय आप ओवर कॉन्फिडेंस पे ना ले, ये आपके लिए उचित नहीं माना जाएगा या ये आपके लिए उचित नहीं रहेगा। तो पहली नेगेटिविटी। दूसरी थोड़ा इंडिपेंडेंट सोच के, हालाँकि ये तो आपका नेचर है, तो कभी कभार सुन भी लिया करो, क्योंकि जब खराब समय होता है ना तो थोड़ा सुनना भी जरूरी हो जाता है। ऐसे व्यक्ति किसी का ना सुनते नहीं है, बहुत इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करते हैं और बहुत इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं स्पेशली। उसके बाद अगर मैं आपके हथेली पर दिखाऊं और क्या क्या दिख रही है मुझे नेगेटिविटी, तो वैसे कोई खास नेगेटिविटी मुझे और आपके हाथ पर नहीं दिख रही है। बृहस्पति थोड़ा गड़बड़ था, इसका उपाय तो करना चाहिए। जहां पर से ये थोड़े कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में दिक्कत को इंडिकेट करता है, अपने ही धोखा दे देते हैं, पारिवारिक समस्याओं को बताता है। तो परिवार से जुड़ी हुई समस्याओं को ऐसा बृहस्पति इंडिकेट जरूर करता है। अगर ऐसी बृहस्पति आपके भी हाथ पर है तो थोड़ी पारिवारिक समस्याओं को ये बहुत ही अच्छे तरीके से बताती है, जहां पर से आपको धोखा भी जिंदगी पर मिल सकता है। तो इजी वे में किसी पर भी ट्रस्ट ना कर ले, क्योंकि ट्रस्ट करने के बाद आपको ज़िंदगी पर समस्याओं का और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपके पैसे फंसे हो सकते हैं, आपके पैसे डूब सकते हैं। अगर आप ट्रस्ट करेंगे तो वो आपके लिए उचित नहीं माना जाएगा। तो ये नेगेटिविटी थी। और नेगेटिविटी मुझे क्या दिख रही है, वैसे कोई खास और नेगेटिविटी आपके हाथ पर तो नहीं है। थोड़ी बुद्ध फिंगर हल्की छोटी है तो थोड़ा डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है, नहीं तो निर्णय लेने के संदर्भ में कुछ कुछ परेशानियों का सामना ऐसे जातकों को करना पड़ता है। तो निर्णय को सोच समझ के लिए। बाकी तो और नेगेटिविटी अगर मैं दिखाऊं तो आपकी हृदय रेखा पर कुछ प्रॉब्लम्स थी, यवा आकृति थी, जो बचपन की आयु में थी। ये बचपन में मानसिक तनाव को बता रही थी, ये बचपन के समय में मानसिक तनाव को इंडिकेट कर रही थी। तो यहाँ पर से ये भी एक नेगेटिविटी है, जिनके भी हृदय रेखा पर ये समस्याएँ रहती है, चूँकि ये तो इनका बचपन में ही बीत गया, लेकिन किसी किसी व्यक्ति का आगे वाले ज़िंदगी में भी रहता है और उस समस्या की वजह से जातक पीड़ित रहते हैं, परेशान रहते हैं, डाइवर्टेड रहते हैं, असमंजस की स्थिति में रहते हैं, ये बड़ी स्पष्ट है। तो यहाँ पर से ये नेगेटिविटी अगर ये आपके किसी के हाथ पर दिखे तो इसका रेमेडी ज़रूर से कर लेना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए ज़्यादा उचित, ज़्यादा अच्छा माना जाएगा। चलिए जी, ये तो आपकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी थी। अभी कुछ प्रश्नों पर चलते हैं। इनको ऐसा लगता है इनके सूर्य पर्वत के आसपास फिश है, हालाँकि मुझे तो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा। चलो मैं आपका एक मान भी लेता हूं कि आपके सूर्य पर्वत के आसपास फिश है, मुझे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है वर्तमान समय में। आपको अगर कुछ ऐसा हल्का सा कहीं पर ऐसा बना हुआ दिख रहा होगा, कुछ बहुत कम विजिबल रेखा फिश का फॉर्मेशन जैसी लग रही होगी, तो वो वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वो लग सकती है। लोगों को ऐसे ही लगता है, वो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मैं वेरीफाई कर रहा हूँ ऐसा कोई फिश नहीं है। और अगर ऐसा कोई फिश होता भी जो कम विजिबल होता तो उसके बेनिफिट आपको ज़िंदगी पर नहीं आते। फिश के बेनिफिट आपको ज़िंदगी पर तब आएंगे, ये एक आपके संज्ञान में मैं दे देता हूँ, जब इतनी विजिबल रेखा, ये सूर्य रेखा, इतनी विजिबल रेखा वाला एक फिश ऐसा आकृति वाला दिखेगा आपको कहीं पर भी सूर्य पर्वत के आसपास, तभी जाके इसके आपको बहुत ही अच्छे फल जिंदगी पर देखने को मिलेंगे। अदरवाइज इसके बहुत ही अच्छे फल आपको जिंदगी पर देखने को नहीं मिलेंगे। तो फिश रहता अथवा नहीं रहता उससे विशेष मतलब नहीं है, वो एक्टिवेटेड है कि नहीं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है। और आपके हाथ पर तो मुझे दिख भी नहीं रहा, तो ये तो मैटर ही क्लोज है यहीं पर से, तो मुझे वैसा कुछ दिख नहीं रहा। आप ही खुद देखो कहाँ दिख रहा है, मुझे तो मैंने बहुत ढूंढा, मुझे नहीं दिख रहा, और ढूंढना थोड़ी पड़ता है ये सब साइन को। चलिए ये इनके क्वेश्चन तो हो जाता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, उन्होंने पूछने के संदर्भ में मेरे से कहा। अब दूसरे क्वेश्चन है कि पॉलिटिक्स के क्या योग है। देखो जब मैंने बताया कि आपकी बृहस्पति गड़बड़ है तो पॉलिटिशियन बनने के तो बड़े कम चांसेस हैं। दूसरा मैंने बताया कि बुद्ध फिंगर हल्की छोटी प्रतीत हो रही है तो यहाँ से भी है, लेकिन मेन जो ई तो चलो चल भी जाएगा, उतना भी कोई खास छोटा नहीं है, लेकिन ये जो बृहस्पति गड़बड़ है ना, तो पॉलिटिक्स में जाने के तो योग नहीं है आपके, मुश्किल है। यहाँ पर से पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स में जाने के लिए ना आपका बृहस्पति का अच्छा होना आपके हाथ पर बेहद ज़रूरी है। अब देखो छोटे मोटे पद के लिए तो आप जा सकते हो, क्योंकि और अवस्थाएं आपकी क्लियर कट अवस्था में है, मतलब बढ़िया अवस्था में, तो छोटे मोटे पद के लिए ऐसे व्यक्ति जा सकते हैं जो छोटे मोटे जिला स्तरीय पद होते हैं। लेकिन अगर वृहद पैमाने पर सफलता की बात अगर हम कर लें तो वो वाली तो मुश्किल दिख रही है मुझे, वो वाली तो डेफिनेट रूप से मुझे मुश्किल दिख रही है, तो वहां पर से तो दिक्कत है, वहां पर से तो दिक्कत है। चलिए ये चीज़ देख लिया। बाकी क्वेश्चन थे आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। हाँ, और प्रॉपर्टी वगैरह के सुख को लेकर ये पूछ रहे तो देखो मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख, एक तो देखो छत्तीस वर्ष एक ट्रायंगल था, तो ये कहीं ना कहीं आपके प्रॉपर्टी को बताती है। उसके बाद भी आपके चालीसवें तक प्रॉपर्टी तो बननी थी। आगे भी यहाँ पर से भी देखो एक ट्रायंगल है, यहाँ पर से, यहाँ पर से सॉरी, यहाँ पर से देखिए एक आपके स्क्वायर जैसा है, यहाँ पर से एक आपके त्रिभुज जैसी आकृति है जो कि प्रॉपर्टी को बताती है पचास वर्ष के आसपास भी, मतलब एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी तो बनती है।
इन्होंने एक तो बना लिया और एक और आपका बेहद जल्दी बन जाएगा, नो डाउट। अभी चलिए आगे हम देखते हैं आपके हथेली पर। अभी इनकी जीवन रेखा का हम विश्लेषण करते हैं, चीज़ों को बड़े स्पष्ट तरीके से क्लियर करते हैं। तो ये इनकी लाइफ लाइन है, यहाँ पर से देख लो तो कुछ इंडिपेंडेंट नेचर तो बचपन से रहा है आपका, मतलब ऐसे व्यक्ति इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करते हैं, इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करना पसंद करते हैं स्पेशली। उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो बचपन में कुछ आपके दिक्कत भी थे आपकी ज़िंदगी पर, कुछ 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 ऑब्स्टेकल लाइफ में आए होंगे और आगे कुछ प्रगति का योग भी थे, मतलब प्रारंभिक शिक्षा आपने प्राप्त की, आगे ज़िंदगी पर थोड़ी विपरीत परिस्थितियाँ बनी, मतलब बचपन में थोड़ा स्ट्रगल रहता है, कैसे कैसे करके इन लोगों को गुजारा करना पड़ता है। इंडिपेंडेंट तो आप बहुत पहले हो चुके हैं नो डाउट। और यहाँ पर से एक तरक्की का योग थे आपके बाईसवें साल से, बाईसवें में एक योग थे, फिर एक आपके तेईस में एक ओवर मैच्योरिटी की प्राप्ति हुई होगी, तेईस चौबीस में, आगे पच्चीस में एक तरक्की था, फिर एक तकरीबन अट्ठाईस में बढ़िया तरक्की थी आपकी ज़िंदगी पर। अट्ठाईस के बाद एक दिक्कत आपके था, यहाँ पर से देख लो बत्तीस वर्ष में, फिर चौंतीस वर्ष में बढ़िया तरक्की थी, फिर आपकी एक अड़तीस वर्ष के आसपास ये और चाल, हाँ अड़तीस वर्ष के बाद बढ़िया तरक्की, फिर चालीस में, चालीस के बाद भी लाइफ लाइन बढ़िया है, एक छियालीस वर्ष में आपकी प्रोग्रेस लाइन, बाकी जीवन रेखा स्मूथ है। और एक आपकी देख लो आपकी तकरीबन ये छप्पन वर्ष में, छप्पन वर्ष के बाद एक ट्रायंगल है, फिर यहाँ से देखो आपके छप्पन से लेकर बासठ तक ट्रायंगल है, बासठ के बाद भी लाइफ लाइन अच्छी है, कुछ बड़ी बड़ी यात्रा का ये परिचय करा रही है जो जिंदगी पर यात्राओं को दर्शाता है। आपके लाइफ में तो टेंशन ही नहीं है, राहु रेखा ही नहीं, तो ऐसे लोग खुद से अगर कोई टेंशन क्रिएट कर ले या प्लैनेट्स के रिगार्डिंग कोई टेंशन हो जाए, जैसे कोई धोखा दे दे, कोई परेशान करने लगे, वो सब अगर टेंशन हो जाए तो वो अलग बात है, लेकिन विशेष चिंता नहीं है, क्योंकि मंगल रेखा भी आपकी कमाल की है, बेमिसाल है, एकदम धमाल, एकदम धमाल मंगल रेखा है। मंगल रेखा को मैं ठीक से दिखाऊं तो कैसे ये बनी वो देखो, यहाँ से ऐसे करके आई है, यहाँ पर से बाहर निकल गई, यहाँ पर से ये देखो, यहाँ पर से ये बाहर निकल गई और आगे यहाँ पर से सीधी चल रही है। तो मंगल रेखा आपकी ऐसी है, भ्रमित नहीं होना इस चीज़ को देख के आप। बाकी आगे भी देखो बहुत बढ़िया मंगल रेखा, हालाँकि ये जब लाइन यहाँ तक ही रहे ना तो फिर इसको मंगल रेखा प्रॉपरली नहीं मानेंगे, यहाँ से एक मंगल रेखा मान सकते हैं, ये सब शुक्र पर खड़ी रेखा, ये भी बढ़िया रेखा मानी जाती है, मैं दिखाऊँगा आगे। तो यहाँ पर से ये देख लिया आपने, ये इनकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी और इनके महत्वपूर्ण सवाल थे। अभी इनके हथेली का हम पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। रेक्टेंगल पाम है, जो मन में आता है वही करते हैं, जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं, इन लोग जिद में रहते हैं, मतलब इनके मन में कोई चीज़ बैठ जाए तो फिर उसको करना है इनको। सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ और राजयोग कारक हथेली एकदम गुलाबी हथेली, एक गद्देदार कमाल की कंफर्टेबल लाइफ रहती है, जिंदगी मजे में बीतती है। सेवेंटी परसेंट राजयोग का फल है, एकदम थिनी पाम है, मतलब मजे में जिंदगी कटती है, वैसे कोई काम भी नहीं रहता लाइफ में, बस बढ़िया सैलरी आती है, बढ़िया जिंदगी कट जाती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। गद्देदार है, गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर पैसे जरूर आ जाते हैं।
और ज़बरदस्त आपका थंब है, स्ट्रांग इच्छा, एक स्ट्रांग थंब है, मतलब जो मन में आएगा वही करिएगा। थोड़े टेंशन के लाइन जरूर थे, एक दो रेखा थी, एक यवा आकृति भी थी। जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। और दो लाइन से तो अपनी ज़िंदगी पर जो भी रहता है अपने ही दम पर रहते हैं। तो टेंशन के लाइन थे, इंसान थोड़ा सा परेशान तो रहते हैं, टेंशन ज़्यादा लेते हैं, बाकी इच्छा शक्ति अच्छी है। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स, व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा महत्वाकांक्षी है। ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा और तर्क शक्ति, स्ट्रांग इच्छा शक्ति और तर्क शक्ति के मालिक हैं। ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं और ज़िंदगी पर ऐसे व्यक्ति बहुत कुछ करते भी है। झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल भी नहीं है, मतलब स्ट्रिक्ट नेचर होता है, मतलब ये समझ लो आप मिलनसार होते हैं लेकिन ईमानदार होते हैं। समझदारी काफ़ी अच्छी, व्यक्ति बहुत समझदार है। फिंगर के एक थोड़ी छोटी जा रही थी तो यहाँ पर से हल्के डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम, हालांकि वो उतना परेशान नहीं करती। फिंगर पर खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ भी है और दिल के भी अच्छे हैं, मतलब सबके लिए अच्छा भावना रखते हैं। इसे इसलिए समाज सेवा भी करना चाहते हैं, पॉलिटिक्स में जाना भी चाहते हैं। बृहस्पति फिंगर थोड़ी सन की बड़ी तो इंसान हिम्मती तो है। टेंड कर रही है अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी ज़्यादा मेहनती है आप। सूर्य फिंगर आपकी हिम्मत को इंडिकेट करता है, बुध फिंगर भी बढ़िया है तो कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छा होता है। तो जातक की वाक पटुता भी बड़ी अच्छी देखी गई है। फिंगर लंबे करे अच्छे स्ट्रेंथ का परिचय तो ये करा ही रही थी। हाँ, फिंगर थोड़ा छोटा है अपने पाम के हिसाब से तो इंसान जल्दीबाजी में निर्णय लेते हैं, तो जल्दीबाजी में निर्णय लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी चलिए हम प्लैनेट्स पर चलते हैं। तो एक एक क्रॉस जैसा बना है तो ये पारिवारिक स्थिति में सुधार को इंडिकेट करता है। यहाँ पर से देखो कुछ आपके धोखे के लाइंस थे, बाकी थोड़ी यश प्राप्ति में कमी थी पारिवारिक संदर्भ में। ये सब कुछ प्रगति के ही योग थे, बाकी बृहस्पति ठीक है, वैसे भी कोई खास नहीं है। तो इसका तो रेमेडी आपको करना ही चाहिए, ये आपके लिए तो अच्छा ही रहेगा करना, ये आपकी ज़िंदगी के लिए बढ़िया रहेगा। तो ये करने में भलाई ही है आपको बृहस्पति का। बृहस्पति देव की आराधना करें, बाकी जो रेमेडी है मैं दे दूंगा। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग है तो आप तेज व्यक्ति हैं। कुछ ट्रायंगल से तो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, थोड़ी समस्या थी हृदय रेखा पर, वहाँ के आगे की हृदय रेखा भी आपकी अच्छी है। विष्णु का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं। ट्रायंगल से तो ये भी नेगेटिविटी दूर कर रही है। बैलेंस काफ़ी अच्छा है, दिल दिमाग से बहुत तंदुरुस्त है, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है और संदेह रखने की आवश्यकता भी नहीं है। तो ये तो माइंड रेखा हृदय रेखा के बारे में हो गया। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। ज़बरदस्त भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक तो भाग्य का पूरा साथ। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के भी योग थे थोड़े, यहाँ से भी देखो एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस थे, यहाँ से भी आगे बढ़ रहे हैं, तो भाग्य रेखा बढ़िया है, जिंदगी का लास्ट तक अद्भुत है, मजा आएगा एकदम जिंदगी जीने में। लाइन ऑफ एजुकेशन भी इंसान बहुत बेसिक नॉलेज के अच्छे होते हैं। सूर्य रेखा पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ, यहाँ पर एक त्रिभुज जैसा आकृति, आगे भी सूर्य रेखा बढ़ रही है, जो कि यहाँ से भी एक हल्की सी ट्रायंगल जैसी आकृति यहाँ से भी बन रही थी, स्क्वायर जैसी आकृति जो 50 के बाद भी प्रॉपर्टी को इंडिकेट करती है। यहाँ से भी आपकी देखो सूर्य रेखा बढ़िया है, यहाँ से भी एक स्क्वायर जैसा बन रहा है जो प्रॉपर्टी को ही बताती है। आगे भी भाग्य रेखा बहुत जबरदस्त है, यहाँ से भी एक ट्रायंगल है। तो ये पॉजिटिविटी है, जितने त्रिभुज हैं चतुर्भुज आपके हाथ पर हो तो ये पॉजिटिविटी को इंडिकेट करती है, लेकिन एग्जैक्ट होना चाहिए। बुध पे खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज होते हैं, सन मरकरी अच्छा बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया, हाईली एनर्जेटिक है, एनर्जी में किसी प्रकार की कमी नहीं, समर्पण में किसी प्रकार का कमी नहीं, डेडिकेशन में किसी प्रकार का कमी नहीं। कुछ करना है तो बस कर लेना है, इतना सोचते नहीं है ये।
बढ़िया चंद्रमा है, जो कि यहाँ पर से देखो तो कुछ आपके यात्रा के योग को बता रहे, जिंदगी पर यात्राएं बनी रहती, चंद्रमा बढ़िया तो पर्सनैलिटी बहुत जबरदस्त होती है। तो ये तो हो गई चंद्रमा वाली बात। अभी देखिए यहाँ पर से बुध रेखा भी हल्की हल्की बन रही है, यहाँ से भी दिख रही है मुझे ऐसे करके, जो कि जातक की जिंदगी पर धन को बताती है। यहाँ से भी हल्के हल्के सूर्य रेखा आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ से भी एक बुध रेखा है जो विजिबल नहीं है ज़्यादा, ये विजिबल होगी तो बेनिफिट कराएगी, लेकिन कुछ मनी ट्रायंगल जैसी आकृति है, तो पैसे जिंदगी पर आते हैं। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छी नहीं थी, जहां से चली आपके अट्ठाईसवें वर्ष के बाद भाग्य रेखा ठीक है, छत्तीस वर्ष के बाद बवाल है, आगे भी बेमिसाल है, जबरदस्त है। छत्तीस वर्ष के बाद भाग्य रेखा अच्छी थी, जीवन रेखा बहुत बढ़िया, आयु दीर्घायु और मंगल रेखा से तो डेफिनेट रूप से, लेकिन आयु के विषय में कोई विशेष टिप्पणी नहीं। बाकी मंगल ये शुक्र पर खड़ी लाइन से पत्नी पक्ष से धन लाभ भी होता है, मनी मैनेजमेंट में अच्छा, प्रॉपर लग्जरी के शुक्र, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, थोड़े स्ट्रेस के लाइन थे वो सामान्य रूप से रहता है। बाकी शुक्र बढ़िया तो जिंदगी लग्जरी में। थोड़ा टेंशन के लाइन जरूर है मंगल पर, ये थोड़ा चिंता स्वभाव को इंडिकेट करते हैं। बाकी मंगल बढ़िया है, पराक्रमी है, समझदार है, डेडिकेशन बहुत ही अच्छा है, हाई लेवल की एनर्जी है, जमीन जायदाद का सुख पाते हैं, अच्छा मकान अच्छा गाड़ी का भोग जरूर करते हैं। तो ये था इनके तरह का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सिर्फ सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।